हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो फ्रेंड्स, आज मैं देखिए बहुत ही सुंदर डिज़ाइन आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, जो कि हम girls ke liye बना रहेंगे। और ये देखिए, ये मैंने इसमें फंदे डाल लिए हैं और बहुत ही सुंदर हम डिज़ाइन बनाने जा रहे हैं। इसे आप बेबी sweater में बना सकते हैं या कोई सी भी साइज़ का बना सकते हैं, जैसे कि चार पाँच साल तक के, दो तीन साल तक के। तो ये मैं तेरह साल के बच्चे के लिए बना रही हूँ, जिसके लिए मैंने देखिए इसमें 84 फंदे डाल दिए हैं। ये हमने नेक में डाले हैं। नेक से हम डिज़ाइन को स्टार्ट करेंगे और हम नीचे तक का बनाएँगे। नेक से स्टार्ट करेंगे, जिसमें हमारे देखिए बाजू बनेंगी और फ्रंट फ्रंट के पार्ट, बैक के पार्ट और ये दोनों साइड बाजू। पहले हम नेक से स्टार्ट करेंगे। नेक बनने के बाद ही हमारा फ्रंट, बैक और दोनों बाजू निकलेंगी। तो बहुत ही सुंदर डिज़ाइन हम बनाकर तैयार करेंगे, जिसके लिए देखिए नेक में मैंने 84 फंदे ले लिए हैं तेरह साल तक के बच्चे के लिए। और ये देखिए अब हमने बनाना यहाँ से स्टार्ट कर लेना है। दो रो मैंने उल्टी उल्टी ही बनानी है। तो पहला फंदा हमने देखिए ऐसे उतार लेंगे ताकि हमारा फंदा एकदम सीधी सीधी चेन रहे। तो ऐसे फंदा उठा उतार लेंगे, फिर फंदे को अपनी ओर करेंगे और ऐसे उल्टी उल्टी हमने पूरी रो बना लेनी है। देखिए उल्टा बना लेना है ऐसे ऐसे। देखिए पूरी रो हमने ऐसे उल्टा बना लेना है। फर्स्ट और सेकंड रो हमने उल्टे उल्टी बनानी है। तो मैं सेकंड रो तक बना लेती हूँ उल्टा उल्टा, फिर उसके बाद आपको दिखाऊँगी कि यहाँ से हमने बटन पट्टी भी बनानी है, उसमें जाली डालनी है। तो थर्ड में मैं थर्ड रो में आपको बटन होल बनाना भी दिखाऊँगी कि कैसे हमने बनाना है। तो चलिए दो रो मैं कंप्लीट कर लेती हूँ, फर्स्ट और सेकंड रो उल्टी उल्टी बनाकर कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर उसके बाद आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दो सिलाइयाँ हमने बना ली है उल्टी उल्टी। तो ये जो एक रो ये बनती है ना, तो ये दो रो का हमारा ये डिज़ाइन पड़ता है। तो अब देखिए थर्ड रो में हमने कैसे बनाना है। देखिए पहला फंदा हम ऐसे ही उतार लेंगे इसको और दूसरा फंदा उल्टा बनाएँगे। देखिए दो फंदे हमने उल्टे बना लिए। अब यहाँ पर हमने जाली डालनी है, यानी कि हम बटन पट्टी बना रहे हैं, छः फंदों की बटन पट्टी बनाएँगे। तो अब जाली डालनी है हमने, तो फंदे को अपनी ओर करेंगे ऐसे। ये देखिए ऐसे इस पर हमने ऐसे बल लगा देना है सिलाई पे और ये दो फंदों का एक कर देंगे यहाँ पर। ये देखिए यहाँ पर हमारा फंदा भी कम नहीं हुआ है। देखिए ये जाली से फंदा हमारा ये है और दो का एक कर दिया, यानी कि फंदे हमारे बराबर ही हैं और एक और फंदा उल्टा बना लेंगे। तो ये देखिए छः फंदों की बटन पट्टी हमने बना ली है।
छः फंदों की बटन पट्टी बना ली और बाकी के देखिए बीच बीच में हमने अब छः फंदे इसमें बढ़ाने भी हैं। देखिए जो हम डिज़ाइन बना रहे हैं, अब इसमें हमने बीच बीच में छः फंदे बनाने हैं। तो ये देखिए दो फंदे हमारे यहाँ, ये इस साइड का जो पार्ट होगा ये हमारा बाजू का होगा इस साइड, और यहाँ पर बाजू का होगा और ये वाला बैक पार्ट होगा। तो देखिए कैसे बढ़ना, हम बीच में बढ़ाएँगे, थोड़े बना लेते हैं फंदे, फिर बीच बीच में हमने फंदों को, छः फंदों को बढ़ाना है। तो ये देखिए उल्टा बना लिया। अब मैं देखिए इस फंदे को उल्टा बनाऊँगी और इसको छोड़ दूँगी, फिर ये वाला फंदा बीच में से ऐसे उठा लेंगे। देखिए यहाँ से हम मैंने बना लिया उल्टा, फिर ये दिख रहा है ना हमें फंदा, ये वाला हमने सिलाई पे ऐसे उठा लेना है और इसको उल्टा बना लेना है। तो देखिए एक फंदा मैंने यहाँ पर बना लिया, उठा लिया, बढ़ा दिया है हमने एक फंदा, और थोड़े फंदे और बनाने के बाद फिर से मैं यहाँ से एक और फंदा उठाऊंगी। तो चलिए अब फिर से उठाती हूँ, यहाँ पे ये वाला फंदा उठा लेती हूँ। ये देखिए दो फंदे मैंने यहाँ पर बढ़ा दिए। अब थोड़े बनाने के बाद फिर ये मैं बीच में बनाऊंगी। तो चलिए अब यहाँ पर बढ़ा लेते हैं। ये देखिए उल्टा बना लिया। अब ये जो हमने फंदा गिराया है, अब इस फंदे को उठाकर ऐसे इसको उल्टा बना लेना है ऐसे। तो ये देखिए तीन फंदे हमारे उठ गए हैं। अब थोड़े हमने पाँच छः फंदे बनाने के बाद फिर से एक फंदा उठाऊंगी। अब यहाँ पे उठा लेते हैं। ये देखिए ये वाला फंदा उठाकर इसको उल्टा बना लेते हैं। चार फंदे हमने उठा लिए। तो अब देखिए यहाँ ऐसे फंदा उठाना है हमने, ये वाला फंदा ऐसे सिलाई में ले लेंगे और यहाँ पर उठा लेंगे। पांच फंदे हमने उठा लिए। अब थोड़ा सा हमने एक फंदा और उठाना है, फिर हमने टोटल छः फंदे इस सिलाई में उठा लेंगे। ये देखिए यहाँ पे उठा लेते हैं हम ये वाला फंदा, इसको ऐसे सिलाई पे ले लेंगे और इसको उल्टा बना लेंगे। तो ये देखिए छः फंदे हमने उठा लिए हैं। एटी फोर फंदे थे, छः फंदे हमने उठा लिए, तो नब्बे फंदे हमारे ये सिलाई में हो गए हैं। क्योंकि बीच बीच में हमने अब फंदे उठाने हैं और हमारे आगे के जो पार्ट के होते हैं तो वो फंदे बढ़ते ही चले जाएंगे।
तो चलिए इस रो को कंप्लीट कर लेती हूँ। तो देखिए लास्ट का जो फंदा है ना, इसको हमने फंदे को पीछे करना है ऐसे, और ये वाला फंदा लास्ट का हमेशा हर एक रो में इसको सीधा बना लेना है, ताकि ये चेन हमारी ऐसे बनती चली जाएगी। दोनों साइड से हमारी देखिए ऐसी चेन बनेगी। ये देखिए इस साइड से भी और उस साइड से भी। तो देखिए अब ये थर्ड रो, तो ये देखिए थर्ड रो मैंने बनाकर कंप्लीट कर ली, फोर्थ, फिफ्थ और सिक्स्थ। देखिए थर्ड रो में मैंने ये बना लिया। अब ये फोर्थ रो हमने उल्टा उल्टा बनाना है, फाइव भी उल्टा उल्टा और सिक्स रो भी उल्टा उल्टा बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं। फिर मैं आपको दिखाती हूँ इसके बाद छः रो तक कंप्लीट कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमने सातवीं सिलाई भी सीधी तरफ से उल्टी उल्टी बनाकर कंप्लीट कर ली है। सातवीं सिलाई भी मैंने बना ली है। ये देखिए कितनी रो हो गई, एक दो तीन चार। यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे ना, जहाँ से हमने वो बटन होल बनाया था। तो ये सातवीं रो मैंने बना ली है। अब ये देखिए आठवीं रो हमने देखिए कैसे बनानी है। ये छः फंदे बटन पट्टी के हम बना लेंगे पहले, और ये छः छः फंदे हमने बटन पट्टी के देखिए बना लिए। देखिए छः फंदे बनाने के बाद अब हमने दूसरा धागा इसमें डालना है, दूसरा ऊन इसमें डालना है, ताकि हमारे जो हम नेक बनाएंगे ना तो बहुत ही अच्छे से दिखाई देगा। तो ये देखिए ये मैंने ब्लू कलर का लिया है। अब इसमें मैं ये देखिए उल्टा बनाते ही चली जाऊंगी और इसको इसी में फोल्ड कर देंगे हम, ताकि ये इसी में ही फोल्ड होता जाएगा, अलग से नहीं दिखेगा। तो ये बाकी के हमने सारा मतलब उल्टा उल्टा ही बनाना है। सिर्फ छः फंदे हमने ये जो बटन पट्टी के थे ना ये ही बनाए हैं, बाकी ये इस कलर से बनाएंगे, इस वाले ऊन से बनाएंगे। हमने उल्टा उल्टा बना लेना है और उल्टी साइड से ही हमने दूसरा जो ऊन लगाएंगे ना उल्टी साइड से ही लगाएंगे आठवीं रो में। आप इसको बड़ा भी बना सकते हैं थोड़ा सा, अगर आपको लगता है ना कि हमारा ये जो नेक है बटन पट्टी थोड़ी सी बड़ी होनी चाहिए, तो आप एक रो और एक्स्ट्रा बना सकते हैं। तो ये देखिए मैंने इसमें फोल्ड कर दिया और बाकी उल्टा उल्टा मैं बनाकर कंप्लीट कर लेती हूँ। यहाँ तक बना लेती हूँ और छः फंदे हमने बटन होल के बनाने हैं, वो अलग ऊन से बनाने हैं जो हम इस कलर के ऊन से ही बनाएंगे, बाकी के मैं बना लेती हूँ।
तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, ये हमारे छः फंदे हैं बटन पट्टी के, अब हमने बनाने हैं। और यहाँ पर मैंने देखिए दूसरा ऊन लगा लिया है। अब दूसरा गोला लगा लीजिए, यानी कि दूसरा वूल यहाँ पर देखिए दो मैंने वूल लगाए हुए हैं, ये देखिए। तो एक साइड का ये बनाने के लिए, एक साइड का ये बनाने के लिए, ताकि हमारा आसानी हो बनाने में। तो यहाँ पर देखिए मैंने दूसरा वूल अटैच कर लिया है और इसके बाद इसको बटन पट्टी को हम बना लेंगे छः फंदों की। और जो एक्स्ट्रा वूल है इसी में ही फोल्ड करते हुए चले जाएँगे। और ये जो लास्ट का हम बनाते हैं ना, देखिए कैसे बनाएँगे लास्ट का, हर बारी हर एक सिलाई में हमने ये देखिए पीछे करना है फंदे को और ये इसको सीधा बना लेना है, ताकि ये जो चेन हमारी बनती है ना, ऐसे ही स्मूथ चेन हमारी बनती चली जाएगी। अब सीधी रो में पहले हमने छः फंदे ये बना लेने हैं। पहला फंदा हम ऐसे उतार लेंगे, बाकी के पांच फंदे हम बना लेंगे। तो ये देखिए छः फंदे हमने इस वाली वूल से बना लिया है। अब ये बाकी के देखिए ये वाली वूल है ना, इससे बनाएंगे। तो ये देखिए पीछे दो फंदे हमने पहले सीधे बनाने हैं, ठीक है, एक दो, दो फंदे सीधे बनाने के बाद फिर फंदे को अपनी ओर करेंगे और ये जाली डाल देंगे। फंदे को अपनी ओर करके जाली डालते हुए एक फंदा सीधा बना लिया, फिर एक फंदा और सीधा बनाएंगे, फिर से फंदे को अपनी ओर करेंगे, जाली डाल दी और, और एक फंदा सीधा बना लिया। फिर से फंदे को अपनी ओर करके जाली डाल देंगे, ऐसे एक फंदा सीधा बना लेंगे, फिर एक फंदा और सीधा बना लेंगे। फिर से देखिए फंदे को अपनी ओर करेंगे, जाली डालते हुए एक फंदा सीधा, फिर ये दूसरा फंदा भी सीधा, फिर से जाली डालते हुए एक फंदा सीधा और दूसरा फंदा भी सीधा, फिर से जाली डालते हुए एक फंदा सीधा बना लेंगे, दूसरा फंदा भी सीधा बना लेंगे। ऐसे ही करके ये हमने पूरी रो यहाँ तक बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। यहाँ पर दिखाती हूँ आपको, ऐसे ही हमने बनाना है। ये जाली डालते हुए देखिए, फिर से देख लीजिए, ये फंदे को अपनी ओर करेंगे, जाली डालते हुए एक फंदा सीधा और ये नेक्स्ट वाला भी सीधा, फिर देखिए जाली डालते हुए एक फंदा सीधा, ये वाला फंदा भी सीधा। ऐसे ही करके हमने पूरी रो कंप्लीट कर लेनी है। तो चलिए मैं इसको कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर उसके बाद आपको दिखाती हूँ, यहाँ तक बनाने के बाद दिखाती हूँ। तो ये देखिए हम लास्ट में आ गए हैं, चार फंदे हमारे बचे हुए हैं। तो इसको देखिए कैसे बनाएंगे, फंदे को अपनी ओर करेंगे, एक फंदा ऐसे बना लिया और यहाँ पर देखिए अब हमें दो फंदे यानी कि ये तीन, ये देखिए एक फंदा तो हमने बना लिया सीधा, अब एक फंदा और हमने बनाना है, पर यहाँ पर देखिए तीन फंदे हैं तो हम दो का एक कर देंगे, क्योंकि जैसे हमने यहाँ पर बराबर रखा था ना फंदा, दो फंदे के बाद हमने जाली डाली थी, सेम यहाँ पर भी दो फंदे के बाद भी जाली डालेंगे। तो यहाँ पर ये देखिए एक्स्ट्रा है, तो यहाँ पर कैसे करेंगे, देखिए चार फंदे हैं तो यहाँ पर दो का एक, दो का एक कर देंगे। ये देखिए जाली डालते हुए दो फंदों का एक कर देंगे और फिर दो फंदों का एक कर देंगे।
तो यहाँ बराबर हमारे फंदे हो जाएँगे, देखिए। अगर आपके कम पड़ते हैं तो आप ज़्यादा कर सकते हैं, वरना आप, देखिए मैंने यहाँ पर दो फंदे घटा दिए हैं। अब यहाँ पर हमने ये वाला वूल से ये बना लेना है। ये देखिए, ये बटन पट्टी हम इस वाले वूल से बना लेंगे, फंदे को पीछे करेंगे, इस फंदे को सीधा बना लेंगे। अब ये देखिए, ये बटन पट्टी बना लेंगे। अब हमने अभी बढ़ाना नहीं है, अब हमने चार चार सिलाइयाँ अब बिल्कुल ऐसे ही बनानी है। देखिए उल्टी साइड में सारे फंदे उल्टे बनाएँगे, सीधी साइड में सारे फंदे सीधे बनाएँगे। इसमें अब कोई फंदा हमने बढ़ाना नहीं है। चार सिलाइयाँ बनाने के बाद उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए रॉन्ग साइड से तो मैंने ये वाली, ये वाला वूल डाला था तो एक सिलाई वो हमारी हो गई। दूसरी सिलाई में देखिए मैंने फंदे बनाए हैं। तीसरी सिलाई हमारी ये जा रही है। तो तीसरी सिलाई ये देखिए आप इसको ऐसे कर देंगे ना तो ये अटैच रहेगा, नहीं तो ये अलग से लगेगा ना तो बहुत गंदा सा लगेगा। और बाकी के सारे फंदे हमने ऐसे उल्टे उल्टे बनाकर कंप्लीट कर लेने हैं, जाली वाले सारे फंदे उल्टे उल्टे बना लेने हैं। ये देखिए हमारी ये थर्ड थर्ड रो है, फिर fourth, fifth, six, seventh seventh row तक मैं बनाकर आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने चार सिलाइयाँ बना ली हैं। जब जाली डालने के बाद चार सिलाइयाँ बना ली है, यानी जाली जब डाली थी फिर उसके बाद उल्टी सिलाई बनाई, फिर जब सीधी साइड में आए तो हमने सारे फंदे सीधे सीधे बनाए, सिर्फ बटन पट्टे हमने छः फंदे इधर उल्टे बनाए और छः फंदे इधर उल्टे बनाए हैं। बाकी हमने सीधी साइड में सारे फंदे सीधे सीधे बनाए हैं, फिर रॉन्ग साइड में उल्टा उल्टा बनाया, फिर एक बारी फिर से सीधा फंदा बनाकर फिर पीछे से उल्टा उल्टा बना बना लिया है। अब ये देखिए रॉन्ग साइड में है हम। अब यहाँ से हमने क्या करना है कि अब जैसे हमने ये तीन ये बनानी है, एक दो तीन, यानी कि छः सिलाइयाँ हमने उल्टी उल्टी बनानी है रॉन्ग साइड से भी और फ्रंट साइड से भी। अब ये ये वाला हमारा एक डिज़ाइन हो गया। ऐसे ही हमने चार डिज़ाइन बनाने हैं। अब पहले हमने ये छः सिलाइयाँ उल्टी उल्टी बना लेनी है, सीधी तरफ से भी उल्टी तरफ से भी। और हमने बटन पट्टी का भी खास ख्याल रखना है कि कहाँ कहाँ हमने बटन पट्टी बनानी है। आठ दस सिलाइयों के बाद हमने बटन होल बना लेना है। बटन होल का भी आप ध्यान रखिएगा। ये देखिए एक बटन होल है, फिर आ ये देखिए एक दो तीन चार पाँच पाँच सिलाइयाँ हो गई है, यानी कि दस सिलाइयों बाद हमने एक बटन होल फिर से बना लेना है। पाँच सिलाइयाँ और बनाने के बाद फिर से बना लेंगे। तो चलिए बना लेते हैं। अब ये, अब हमने ये देखिए, ये उल्टा उल्टा ही बना लेना है सारे फंदे पीछे से, और पीछे से ही हमने दूसरे ऊन को अटैच करना है ताकि फ्रंट पे हमारा सीधी नज़र आए। देखिए ऐसे। तो मैं छः सिलाइयाँ अब बना लेती हूँ, फिर उसके बाद आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने छः सिलाइयाँ बना दी है। ये एक सिलाई दो, ये जो एक रो है ना, ये दो सिलाइयों का होता है, एक दो तीन, छः सिलाइयाँ मैंने देखिए उल्टा उल्टा बना दिया है, सीधी साइड से भी और उल्टी साइड से भी, ठीक है। अब इसके बाद फिर से हमने जैसे हमने ये बनाया था ना, उल्टी साइड से हमने ये कलर जोड़ा था, सेम वैसे ही अब फिर से हमने जोड़ना है। तो पहले इसको हम बना लेंगे बटन पट्टी को, चार पाँच छः, छः फंदे बना लिए। अब ये देखिए, अब ये वाला जो ब्लू कलर से हमने बनाना है, अब सारे फंदे उल्टे उल्टे बना लेंगे। सीधी तरफ से अब हमने फंदे को बढ़ाना है और ये उल्टी उल्टी रो जैसे हमने पहले बनाई थी ना, सेम वैसे ही बनानी है। ये उल्टी उल्टी रो बनानी है और यहाँ से बटन पट्टी के लिए ये वाला धागा यूज़ कर लेंगे, ठीक है। तो मैं इस रो को कंप्लीट कर लेती हूँ, सेकंड रो में दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने उल्टी साइड से ये सारा मैंने उल्टा उल्टा बना लिया है और ये देखिए मैंने बटन पट्टी बना ली है इससे। अब हमने ये वाला ऊन से अब देखिए पहले दो फंदे हमने सीधे बनाने हैं, एक और दो। दो फंदे सीधे बनाने के बाद जैसे हमने पहले बनाया था ना, सेम वैसे करना है। फंदे को अपनी ओर करना है और एक फंदा ऐसे जाली डालते हुए बना लेना है, फिर ये दूसरा वाला फंदा भी बना लेना है। फिर से देखिए, फिर से ये ये वाला फंदा जाली डालते हुए सीधा और एक फंदा सीधा। फिर से देखिए, जाली डालते हुए एक फंदा सीधा, ये वाला फंदा भी सीधा बनाएँगे। ऐसे ही हमने बनाते चले जाना है, जैसे हमने पहले बनाया था ना, सेम वैसे ही बना लेना है। तो ये देखिए एक बना लिया है, फिर दो, फिर तीन, फिर चार, चार ऐसे ही डिज़ाइन बनाने हैं जैसे हमने ये बनाया है। ये बनाने के बाद फिर हमने तीन, ये देखिए छः सिलाइयाँ ये वाली उल्टी उल्टी बनानी है। ऐसा ही करके हम बड़ा करते हुए चले जाएँगे।
और इससे ही हमारा देखिए जो बाजू के फंदे भी निकलेंगे और बैक पार्ट, फ्रंट पार्ट और यहाँ से भी फिर से बाजू के फंदे निकलेंगे। तो यहीं से हमारे फंदे बढ़ जाएँगे। तो उतने में जैसे हम बढ़ा रहे हैं ना, उतने में हमें फिर डिवाइड करना पड़ेगा। तो हमारे दोनों साइड की बाजू, फ्रंट, बैक पार्ट सारा इसी में से ही हम निकालेंगे। तो चलिए इसको ऐसे ही बढ़ाते हुए चले जाते हैं। तो मैंने देखिए एक डिज़ाइन ऐसे सेम बनाना है ना, सेम वैसे ही बनाना है। सेम इसको भी उतनी सिलाइयाँ बनानी है। फिर उसके बाद ये देखिए छः सिलाइयाँ, ये वाला डिज़ाइन बनाने के बाद फिर छः सिलाइयाँ, फिर से उसके बाद फिर से ये वाला डिज़ाइन पड़ेगा, यानी कि चार बार ये बनाना है। अभी एक बार ही बना लिया, दूसरी बार मैंने स्टार्ट कर दिया, फिर तीसरी, फिर चौथी बार बनाकर फिर उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने आगे के ये देखिए चार बारी मैंने बना लिया है, जाली चार बारी मैंने डाल दी है और फिर से तीन सिलाइयाँ हमारी ये हो गई है उल्टी उल्टी। तो सेम जैसे मैंने फर्स्ट वाले में बताया, सेम वैसे ही हमने बनाते चले जाना, बस हमारे फंदे बढ़ते चले जाएंगे, जितनी हम जालियाँ डालेंगे सेम हमारे फंदे भी बढ़ते हुए चले जाएंगे। तो अब नेक्स्ट पार्ट में मैं आपको ये बताऊंगी, नेक्स्ट वीडियो में ये बताऊंगी कि कैसे हमने यहाँ पर फ्रंट पार्ट बनाना है, फिर से बाजू के फंदे जोड़ निकालने हैं यहाँ से, और ये बैक साइड के, फिर यहाँ पर बाजू के फंदे निकालने हैं और फिर यहाँ पे फ्रंट साइड का, यानी कि पांचों पोर्शन हमारे इसी में से ही निकलेंगे और बहुत ही सुंदर हमारा ये sweater बनकर तैयार हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, thank you. और इसको बनाने का प्रोसेस मैंने पूरा बता दिया है कि कैसे हमने बनाना है। अब हमने क्या करना है, जितने हमारे फंदे हैं ना, बस उसको डिवाइड करना है कि कितने हमने फ्रंट पे छोड़ने हैं, कितने हमारे बाजू में जाएंगे और कितने बैक साइड में जाएंगे और कितने हम हमें इस तरफ से फ्रंट पार्ट पे छोड़ने हैं और कितने हमें बाजू में। तो पांचों पोर्शन हमारे इसी में से ही निकलेंगे, जितने भी हमारे ये फंदे हैं ना। और ये एक ही सिलाई में हमारे नहीं आएंगे, या तो आपके पास बड़ी सिलाई हो तो आप उसमें डालिए, या तो आपके पास गले बनाने वाली जो सिलाइयाँ होती हैं ना, आप उससे भी इसको बना सकते हैं, क्योंकि फंदे बहुत ज़्यादा हो जाते हैं तो वो निकलने लगते हैं। इसलिए मैंने देखिए तीन चार सिलाइयों में मैंने इसको डाला हुआ है। तो नेक्स्ट पार्ट में आपको ये बताऊंगी कि कैसे हमने इसको डिवाइड करना है और कितने हमारे फ्रंट साइड पे रहेंगे और कितना हमारा बाजू में फंदे रहेंगे, कितना बैक साइड में हम डालेंगे। तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में आपको सब कुछ समझा दूंगी। तो चलिए फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, thank you.